नमस्कार दोस्तों, Gyan Vigyan TV पे आपका स्वागत है। दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पितृ पक्ष में मृत्यु के देवता यमराज पितरों को मुक्त कर देते हैं ताकि वे वंशजों के यहाँ जाकर तर्पण ग्रहण कर सकें। दोस्तों, अक्सर लोगों के घरों में आपने पितरों की तस्वीर देखी होगी। लोग अपने पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए उनके देहांत के बाद उनकी फोटो अपने घर में लगाते हैं। पितरों की तस्वीर घर में लगाने से संबंधित नियम वास्तुशास्त्र में वर्णित हैं। कुछ नियमों का पालन करते हुए ही घर में पितरों की तस्वीर को लगाना चाहिए, वरना आपका जीवन संकटों से घिर सकता है। तो दोस्तों जानिए घर में पितरों की तस्वीर लगाते समय किन छह बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। नंबर एक, घर में पितरों की फोटो को लटकाना नहीं चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में पूर्वजों या पितरों की तस्वीरों को लटकाना नहीं चाहिए, बल्कि इसे हमेशा लकड़ी के स्टैंड पर ही रखना चाहिए। नंबर दो, पितरों की बहुत सारी तस्वीर घर में न लगाएं। मान्यता है कि घर में पितरों की बहुत सारी तस्वीरों को लगाने से बचना चाहिए। इसके साथ ही पितरों की तस्वीर उस जगह नहीं लगानी चाहिए जहां पर सभी की नजर पड़ती हो। कहते हैं कि मृत व्यक्ति के तस्वीरों पर नजर पड़ने से नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। नंबर तीन, पितरों और देवताओं का होता है अलग-अलग स्थान। अक्सर लोगों को जानकारी न होने के कारण वे पूजा स्थल पर ही पितरों की तस्वीर रख देते हैं। शास्त्रों में पितरों का स्थान भले ही उच्च माना गया है, लेकिन शास्त्रों में पितरों और देवताओं का स्थान अलग है। मान्यता है कि ऐसा करने से व्यक्ति को जीवन में दुखों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर चार, किन स्थानों पर न लगाएं पितरों की तस्वीर। वास्तुशास्त्र के अनुसार पितरों की तस्वीर को बेडरूम, घर के बीचों बीच और रसोई घर में नहीं लगाना चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से घर में गृह क्लेश रहता है और परिवार के सदस्यों के बीच अनबन बनी रहती है। नंबर पाँच, जिंदा लोगों के साथ घर में न लगाएं पितरों की तस्वीर। वास्तुशास्त्र के अनुसार पितरों की फोटो को जिंदा व्यक्ति की फोटो के साथ नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से जिंदा व्यक्ति की आयु कम होती है। नंबर छः, घर के किस दिशा में पितरों की तस्वीर लगाएं? वास्तुशास्त्र के अनुसार पितरों की फोटो हमेशा घर की उत्तर दिशा वाली दीवार पर ही लगानी चाहिए। शास्त्रों में दक्षिण दिशा को पितरों की दिशा माना गया है, इसलिए उत्तर दिशा में फोटो लगाने से तस्वीर का मुंह दक्षिण दिशा की ओर होता है। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, अगर कोई जानकारी आपको सही नहीं लगी या आपके पास इससे जुड़ी कोई अन्य जानकारी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल Gyan Vigyan TV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।